दोस्तों इंडिया में अलग-अलग स्टेट्स में नाइट कर्फ्यू का एलान होने लगा है और काफी सारे लोगों के मन में ये भी डाउट आने लगा है कि हो सकता है अगर ऐसे ही COVID-19 के केसिस इंडिया में बढ़ते रहे तो आने वाले टाइम में इंडिया में भी दुबार क्रेश आ सकता है तो दोस्तों ये सवाल वो लोग जाधा पूसर हैं जिनको फर्स्ट वेव में जब स्टॉक मार्केट में क्रेश आया था वो याद है लेकिन मैं आपको दुबारा से एक बर यह याद कराना चाहता हूं कि जब सेकंड वेव आई थी स्टॉक मार्केट में आपने देखा होगा एक अच्छी खासी उपर मार्केट गई थी जब सेकंड वेव में लॉग डाउंस भी लगे थे वहाँ पर एक अच्छी खासी इंडिया में बहुत बड़ी वेव भी आई थी लेकिन उसके बावजूद भी स्टॉक मार्केट में उपर गई थी स्टॉक मार्केट और आल टाइम हाई के आसपास चली गई थी तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको मैं यही बोलूगा कि COVID-19 की वेव से आपको इतना कंसर्न नहीं अभी रखना है जादा कंसर्न क्या है कि वो जो तीन महीने से लगातार FIIs की सेलिंग इंडिया में देखने को मिल रह है आपको उस पर ध्यान रखना है अगर आने वाले टाइम में ऐसे ही वो कंसिस्टेंटली सेलिंग करते रहे इंडिया में तो हो सकता है आने वाले टाइम में मार्केट अच्छा खासा करेक्ट हो जाए और अगर आप रिसेंटली देखेंगे जो लास्ट फ्राइडे को यह है लेकिन अगर यह सेलिंग रुख जाती है जैन्वरी में तो हो सकता है मार्केट फिर से उपर जाने लगे लेकिन सिर्फ कोविड-19 की थर्ड वेव की वजह से बहुत बड़ा क्रेश मार्केट में आये ऐसी पॉसिबिलेटी नहीं है और वो लोग जो यह सोच रहेंगी श कि जरूरी नहीं है कि अगर मार्केट करेक्ट हो तो उस करेक्शन में आपको पैसा लगाना ही लगाना है आपके पास अगर पैसा है आप लगा सकते हैं आप अपकी रिस्क के साफसे पैसा और लगाना चाहते हैं तो ही आप पैसा लगानी के बारे में सोचें और यह जो जूरूरत नहीं है वो चीज़ भी आप समझ के चलिए क्योंकि ऐज रिटेल इन्वेस्टर जरूरी नहीं है कि आपके आस बहुत सारा पैसा रखाओ जो आप हर पर लगाने की सोचे और यह चीज में आपको लगातार बताता हुню आ रहा हूँ कि अगर आपको invest भी करना है, डिप्स पे market correction पे आपको invest भी करना है तो आप एक strategy से invest करें, ऐसा नहीं है कि market 1-2 परसंट गिरती है तो आपको invest करना ही करना है 500 point का एक range ले लीजिए कि निफ्टी अगर 500-500 point नीचे आएगी तो आप अपना 10-10% परसंट ऐसा उसमें लगाएंगे इस टाइप से आपको invest करना है अगर market 57% correct होती है तो जरूरी नहीं आने वाले time में भी कि आपको उसफ़क लंसम पैसा लगाने की जरूरत है अब दोस्तों ये चीज काफी सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि कैसे वो हमेशा stock market में crash के लिए prepare रहे हैं और मैं काफी time में आपको बता भी चुका हूँ अलग-लग time में कि क्या वो 2-3 चीज़े आपको करनी है जिससे आप stock market में invest करते हैं crash को लेकर इतना concern नहीं होगे अब देखिए दो type के लोग crash को लेकर जादा concern होते हैं एक तो वो लोग हैं जो शायद already जब nifty 18,000-18,500 के आसपस गई थी वो अपना सारा पैसा लगा चुके हैं और दूसरे वो लोग हैं जो काफी सारा पैसा भी लेकर बैठे हो हैं और उनको लग रहा है कि market crash होगी तो उस crash में आप पैसा लगाएंगे तो देखिए अगर आप 18,500 के आसपस पैसा लगा चुके हैं तो अगर आप यहां पर डरने से कोई फाइदा नहीं होगा तो आप अगर long term investor हैं तो आपको घबरानी की कोई जरूरत नहीं है आप लंबे time के लिए invest कर रहे हैं हो सकता है एक साल बाद नहीं तो दो साल बाद या हो सकता है दो महीने बाद ही मार्केट फिर से 18,500 के आसपास आजए तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है लेकिन अगर आपको डर लग रहा है तो यानि कि आप equity में invest करने के लिए नहीं बने हैं तो थोड़ा बहुत आप अपनी positions वहां पर हलकी कर सकते हैं और वो investors जो बहुत सारा थे इवेंट जो मार्च में हुआ था वो 10-12 साल में एक बार मार्केट में होता है तो आप यह expect करके चलें कि हर दूसरे साल में मार्केट में crash आएगा तो ऐसा जरूरी नहीं है तो थोड़ा थोड़ा पैसा आप हर लेवल पे मार्केट के लगा सकते हैं SIP करके मार्केट में पैसा लगा सकते हैं अब यहां पर दोस्तों मैं आपको अपनी personal strategy भी share करता हूँ कि जिससे मैंने मार्च 20 का जो crash आया था उसमें मेरे को कोई दिक्कत नहीं हुई थी और मैं और भी जादा पैसा लगा पाया था मैंने कई बार यह चीज आप लोगों को बताई है लेकिन सिंस यह सवाल मेरे पास बहुत बार आता है तो मैं आज दुबारा से आपको यह चीज दुबारा से clear कर देता हूँ तो दोस्तों देखिए अगर आप stock market में आये हैं सबसे जो important चीज आपके पास हो जाती है वो यह है कि आपके पास एक emergency fund हमेशा रहना चाहिए देखिए सबसे बड़ा concern क्या होता है अगर stock market crash होती है तो वो concern यह होता है कि उस time पे अगर आपको पैसा चाहिए और आपने अपना सारा पैसा stock market में ही लगाया हुआ है तो चाहे आप चाहे ना चाहे आपको पैसा निकालना पड़ेगा stock market से तो उस time के लिए सबसे अच्छी बात यह होती है कि अगर आपके पास एक emergency fund रखा है वो emergency fund में रखे चाहे वो आप FD के रूप में रखे आप किसी liquid fund में रखे या आप bank account में रखे वो आप सोच सकते हैं अपने risk के हिसाब से लेकिन एक emergency fund आपको हमेशा अपने पास रखना है सारा पैसा आपको stock market में कभी भी invest नहीं करना है दूसरी चीज़ दोस्तों हमेशा मैं यह चीज़ बोलते हूँ कि जब भी आप stock market में पैसा लगाते हैं आप लंबे time के हिसाब से सोच कर पैसा लगाएं एक दो महीने चार महीने छे महीने के लिए पैसा आपको stock market में नहीं लगाना है अगर आप retail investor हैं तो ज़रूरी नहीं है चार-चे महीने में आपको बहुत अच्छी returns मिल जाएंगी बहुत सारे investors मेरे पास आते हैं जो बोलते हैं हमने इस fund में पैसा लगाया था पिछले चार महीने से पैसा लगा रहे हैं negative दिख रहा है चे महीने से पैसा लगा रहे है नेगेटिव दिख रहा है तो देखिए stock market ऐसे ही चलती है ऐसा नहीं है कि आप stock market में पैसा लगाएंगे चे महीने में आपको 15-20% की return मिल सकती है ये थोड़ा जो आपने 2020-2021 में return दिखी थी ये थोड़ा अलग period था आने वाले time में अगर आप stock market में 15-20% की भी return generate कर लेते हैं तो बहुत अच्छी returns आप generate कर लेंगे तो आपको वो चीज समझ के चलनी है कि अगर आप stock market में पैसा लगा रहे हैं तो long term के हिसाब से पैसा आपको लगाना है short term के perspective से आपको नहीं सोचना है और जो आपकी expectation है market से उसको भी आपको थोड़ा limit करना वड़ेगा अब आने वाले time में 2022 में ऐसा नहीं होने वाला कि आपको large cap में 50% की returns मिल जाएगी small cap में आपको 100% की return मिल जाएगी अब 2022 में वो चीज नहीं होने वाली तो वो चीज आप सोच कर चलिएगा stock market में पैसा लगाते हुए और तीसरी चीज दोस्तों जो मैं हर बार लगबग हर वीडियो में आपको बोलता हूँ asset allocation बहुत ज़ादा ज़रूरी है आप कितना risk ले सकते हैं वो आपको समझना है stock market में नुकसान भी होता है तो उस चीज के लिए आपको ये बहुत ज़ादा ज़रूरी है कि आप अपना asset allocation अपने risk के हिसाब से करें जैसे कि मैंने एक emergency fund बताया जो आप अलग कर दें उसके अलावा debt में भी आपको पैसा लगाना ज़रूरी है PPF, RBI, bonds जो भी instruments आपको समझ आते हैं gold उनमें आप पैसा जरूर लगाएं सारा पैसा equity में आपको नहीं लगाना है और equity में भी जो आप पैसा लगा रहे हैं उसमें भी large cap, mid cap, small cap में allocation आप अपने risk के हिसाब से करें return के लालच में अपने risk profile को भूल कर आप अगर पैसा लगाएंगे stock market crash होती है तो आपको दिक्कत आ सकती है क्योंकि उस time पे बहुत जादा pain होता है जब आपका portfolio 20-30% negative में दिखता है आप 2-3 साल से पैसा लगा रहे हैं अचानक से stock market में crash हो गया 20-30% आपका portfolio negative है तो अगर आपने risk के हिसाब से पैसा नहीं लगाया होगा तो उस वक्त आप घबरा कर अपने mutual funds बेच देंगे अपने shares बेच देंगे चाहे कोई कितना भी बोलता रहे चाहे आप कितना ही long term के हिसाब से सोच के आए हो लेकिन अगर अपने risk के हिसाब से उस वक्त पैसा नहीं लगाया होगा तो आप share market में नहीं टिक पाएंगे उस वक्त risk का मतलब दोस्तो simply यही है कि आप कितना loss लेने की शमता आपके अंदर है तो उस चीज़ को समझ कर आप हमेशा share market में invest करें उमीद करता हूँ दोस्तो इस वीडियो से आपको help मिली होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like और share जरूर कर दें धन्यवाद